हेलो नमस्कार दोस्तों, आप सभी का Study at home चैनल पर स्वागत है। आप सभी कैसे हैं? आज हम इस वीडियो में शुरू करेंगे आ, क्लास टेंथ Ncert बुक के चैप्टर नंबर फिफ्टीन प्रायिकता की शुरुआत करने जा रहे हैं और इसको अच्छे से समझेंगे। Probability के नाम से हम इसको जानते हैं। तो आइए ज़्यादा देर ना करते हुए जल्दी शुरू करते हैं। लेकिन इससे पहले मैं कहना चाहूँगा कि इस वीडियो को सभी लोग अंत तक देखें, तभी आपको पूरा अच्छे से इसका जो basic concept है वो आपको समझ में आएगा। और वीडियो को लाइक करना ना भूलें, शेयर करना ना भूलें, कमेंट करना ना भूलें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो आइए ज़्यादा देर ना करते हुए शुरू करते हैं। तो देखिए बच्चों, प्रायिकता को इंग्लिश में हम probability कहते हैं। प्रायिकता का मतलब क्या होता है? प्रायिकता का मतलब इसको हम दूसरे शब्दों में इस एक तरीके की संभावना भी कह सकते हैं। किसी चीज़ के होने की संभावना या किसी चीज़ के ना होने की संभावना। हम उदाहरण के ज़रिए यहाँ पर प्रायिकता को समझने की कोशिश करेंगे। बहुत सारे मैं उदाहरण आपके सामने पेश करूँगा। जैसे कि मान लीजिए आप कोई सिक्का उछालते हैं, तो उस सिक्का, जब हम किसी भी एक सिक्के को उछालते हैं तो हमारे पास जो आने वाले परिणाम हैं, उन आने वाले परिणामों, जो संभावित परिणाम है कि कौन-कौन से परिणाम आ सकते हैं, उनकी संख्या सिर्फ दो होती है। या तो आपका हेड आएगा या टेल आएगा, ठीक है। फिर इसी के अलावा मान लीजिए कि एक रेस में बहुत सारे लोग रेस लगा रहे हैं, तो वहाँ पर वहाँ पर किसी न किसी एक के जीतने की संभावना होती है, लेकिन ये नहीं पता होता कि कौन जीतेगा या किसके जीतने की संभावना कितनी है, है ना। इसी तरीके से और भी बहुत सारे उदाहरण हैं। मान लीजिए आपने पासा देखा होगा, जो लूडो का गे, गेम होता है, उसमें जब हम पासा फेंकते हैं तो पासा पर आपके एक से लेकर छः तक के अंक होते हैं। तो उस पासे को जब आप फेंकेंगे तो कौन सा अंक आएगा, इसकी संभावना कितनी है, है ना। तो इस चीज़, इस तरीके की संभावनाएं पता लगाना, उसको ही हम क्या कहते हैं, प्रायिकता या probability कहते हैं। या जैसे मान लीजिए आप ताशों के गेम खेल रहे हैं ना, कार्ड्स खेल रहे हैं, तो उसमें कई तरीके के पत्ते होते हैं, इक्का दुक्की, है ना, बेगम, बादशाह, गुलाम, है ना, इस तरीके के पत्ते होते हैं। तो हम हमारे उसमें पान का भी होता है, हुकुम का भी होता है, इक्का, है ना, चिड़ी का भी होता है, ईंट का पत्ता भी होता है। तो उसमें से कौन सा पत्ता आएगा या किस चीज़ का बादशाह आएगा, उसके आने की कितनी संभावना है, कितनी probability है, कितनी प्रायिकता है। तो इस तरीके के इस तरीके के सवालों में हम प्रायिकता का जो कॉन्सेप्ट है वो यूज़ करते हैं। प्रायिकता को समझने से पहले अब किसी भी घट कोई इनको हम ऐसे ही बोल देते हैं कि ये जैसे मान लीजिए कि हमने ताश की एक गड्डी बनाई, उसमें से कोई पत्ता, उसमें आपसे पूछा जा रहा है कि बादशाह आने की प्रायिकता क्या होगी, तो इस, या फिर आपने पासा फेंका तो उसमें छः अंक आने की प्रायिकता क्या होगी, यानी उसकी संभावना क्या होगी। इस तरीके के प्रश्न पूछे जाते हैं। इनको हम क्या बोलते हैं, घटनाएं भी बोल देते हैं कि ये ये घटना होने की क्या संभावना होगी या यह घटना होने की क्या प्रायिकता है, है ना, यानी इस इंसिडेंट के होने की क्या probability है। तो सबसे पहले आपको अलग अलग कंडीशनों में जो अलग अलग परिस्थितियाँ दी जाएंगी उनमें सबसे पहले एक शब्द आता है प्रतिदर्श समष्टि। प्रतिदर्श समष्टि क्या होती है उसको समझना बहुत ज़रूरी है। प्रतिदर्श समष्टि का मतलब ये होता है कि किसी भी घटना के जितने भी संभावित परिणाम हैं वो सारे आप नोट कर लीजिए। मान लीजिए अगर रेस दस जनों की रेस लग रही है तो उसके दस परिणाम आ सकते हैं। कि दस परिणाम कैसे, कि भाई ये दस के दस लोग जीत सकते हैं। आपने पासा फेंका तो उसके छः परिणाम आ सकते हैं। छः परिणाम कैसे, कि भाई इसमें एक अंक भी आ सकता है, दो भी आ सकता है, तीन भी आ सकता है, चार भी आ सकता है, पाँच भी आ सकता है और छः भी आ सकता है, है ना। तो यानी कि जितने परिणाम आपके संभव थे वो आपने सारे नोट कर लिए, तो उसको हम प्रतिदर्श समष्टि बोलते हैं। तो इस चीज़ को भी समझना आपको ज़रूरी है, क्योंकि जब हम प्रायिकता निकालेंगे तो हमें प्रतिदर्श समष्टि भी पता होनी ज़रूरी है। मतलब हमें ये पता होना ज़रूरी है कि जो हम घटना के लिए प्रायिकता निकालने जा रहे हैं उस घटना के टोटल कितने परिणाम संभव हैं, ये सारे परिणामों की संख्या को ही, जितने भी संभव परिणाम हो उनको हम प्रतिदर्श समष्टि बोलते हैं। प्रायिकता निकालने का जो बेसिक फॉर्मूला होता है वो मैं आपको दिखा देता हूँ। देखिए ये जो है प्रायिकता निकालने का जो बेसिक फॉर्मूला है, प्रायिकता को हम इंग्लिश में probability बोलते हैं और मैंने बताया ना घटना को इंसिडेंट बोलते हैं, तो ई से रिप्रेजेंट कर देते हैं। तो किसी भी घटना के होने की जो प्रायिकता होती है उसको हम पी ई से रिप्रेजेंट करते हैं और उसका जो फॉर्मूला होता है वो ये होता है अभिप्रयोगों की संख्या जिनमें घटना घटित हुई है, यानी जिस घटना के होने की आप प्रायिकता निकालना चाह रहे हैं। मान लीजिए आप पासा फेंक रहे हैं तो उस पर छः अंक आने की प्रायिकता निकालना चाह रहे हैं, तो एक पासे को फेंकने पर छः अंक कितने तरीके से आ सकता है, सिर्फ एक तरीके से। यानी उस जिस घटना के आप होने की प्रायिकता निकाल रहे हैं उसकी संभावना कितनी है, उन परिणामों की संख्या तो हम ऊपर लिखते हैं और नीचे लिखते हैं अभिप्रयोगों की कुल संख्या। ये अभिप्रयोगों की कुल संख्या का मतलब वही है जो मैं आपको बता रहा था, प्रतिदर्श समष्टि, यानी जितने भी संभावित परिणाम हैं उनकी संख्या। कहने का मतलब ये हो गया कि अगर मैं आपसे कहूँ कि एक आपने पासा फेंका और आपसे पूछा जाए कि उस पर छः अंक आने की प्रायिकता बताओ, तो वो एक बटा छः हो जाएगी। क्यों? क्योंकि पासा फेंकने पर छः अंक सिर्फ कितने तरीके से आ सकता है, एक तरीके से, और टोटल उस पर कितने परिणाम संभव हैं, छः परिणाम, क्योंकि पासे पर टोटल कितने अंक होते हैं, छः अंक होते हैं। तो प्रायिकता को हम पी ई से रिप्रेजेंट करते हैं और इसको आप सिंपल शब्दों में ऐसे भी मन में आप फॉर्मूला याद कर सकते हो कि अनुकूल परिणामों की संख्या और अपॉन में कुल परिणामों की संख्या, इस तरीके से भी हम इसको समझ सकते हैं। अब आइए देखते हैं आगे। शुरुआत में देखें तो यहाँ पर जो भूमिका में दिया हुआ है, कक्षा नाइन्थ में आप घटनाओं की प्रायोगिक या फिर प्रायोगिक यानी एक्सपेरिमेंटल या अनुभा आनुभविक यानी कि इम्पिरिकल प्रायिकता के बारे में अध्ययन कर चुके हैं, जो वास्तविक प्रयोगों के परिणामों पर आधारित थी। हमने एक सिक्के को एक हज़ार बार उछालने के प्रयोग की चर्चा की थी, जिसमें परिणामों की बारंबारताएँ, जो आउटकम्स थे, यानी जो परिणाम आ सकते थे, वो इतने थे कि उसमें चार सौ, मान लीजिए आपको एक एग्जाम्पल के तौर पर समझाया गया कि आपने एक हज़ार बार एक सिक्का उछाला, उसमें से जो हेड आ सकता है वो 455 टाइम्स आ सकता है और टेल आया मान लीजिए कि 545 टाइम। तो अगर आपसे उसमें पूछा गया कि उसमें चित आने की यानी कि हेड आने की जो प्रायिकता है वो कितनी होगी, तो आप क्या करोगे, जो हेड आने के परिणाम है वो ऊपर लिखोगे और बटे में आप टोटल लिखोगे। टोटल यानी कि आपने जितनी बार सिक्का उछाला। और अगर आपसे कहा जाए कि टेल आने की प्रायिकता निकालो तो आप 545 ऊपर लिखोगे और अपॉन में फिर कितना लिख दोगे, 1000 लिख दोगे। तो उस उन, उस कंडीशन में जो आपके टेल आने की जो प्रायिकता है यानी जो पट आने की प्रायिकता है वो क्या हो जाएगी, 0.545 या फिर 545 अपॉन थाउजेंड हो जाएगी। तो इस तरीके से भी हम प्रायिकता को समझ सकते हैं। तो देखिए इस तरीके से किसी भी घटना ई, कोई भी आपको घटना दी गई है तो किसी भी घटना ई की सैद्धांतिक प्रायिकता, जिसे हम पारंपरिक पारंपरिक प्रायिकता भी कहते हैं, क्लासिकल probability भी कहते हैं, तो उसका जो एक मेन फार्मूला आपका ये हो जाएगा पी ई बराबर ई के, यानी ई यानी उस घटना के अनुकूल परिणामों की संख्या, यानी जिस घटना के आप होने की प्रायिकता निकाल रहे हो उसके अनुकूल जितने परिणाम होंगे उनकी संख्या ऊपर आ जाएगी और प्रयोगों को प्रयोगों के सभी संभव परिणामों की संख्या जो है आपकी नीचे आ जाएगी। तो इस तरीके से जो है आपका ये प्रायिकता का फॉर्मूला बन गया। कुछ उदाहरणों को और समझते हैं जिससे आपको अच्छे से प्रायिकता के बारे में ज्ञान हो जाएगा। जैसे यहाँ पर पहला एग्जाम्पल दिया गया है कि एक चित्त को प्राप्त करने की प्रायिकता ज्ञात कीजिए जब एक सिक्के को एक बार उछाला जाता है। यानी अभी यहाँ पर आपको हेड आने की प्रायिकता बतानी है और एक सिक्के को सिर्फ एक ही बार उछाला जा रहा है और साथ ही उसके एक पट प्राप्त करने की प्रायिकता ज्ञात करनी है। तो अगर हम इसके हल को समझें तो इसमें लिखा हुआ है कि एक सिक्के को एक बार उछालने के प्रयोग में संभव परिणामों की संख्या कितनी है, दो है। दो ही परिणाम संभव है अगर एक, एक बार आप सिक्का उछाल रहे हो, या तो भाई हेड आ सकता है या फिर टेल, है ना, या तो चित आ सकता है या फिर पट आ सकता है। तो मान लीजिए जो घटना ई जो है वो इस समय चित प्राप्त करना, क्योंकि क्वेश्चन में आपसे पहले चित प्राप्त करने की जो प्रायिकता है वो पूछी गई है। तो अगर हम ई के अनुकूल, अनुकूल मतलब अब इस समय हमारे लिए अनुकूल कौन रहेगा, चित प्राप्त करना। और उस अब चित प्राप्त करने के परिणामों की संख्या सिर्फ कितनी है, एक। भाई एक बार आप सिक्का उछालोगे तो कितने तरीके से चित आ सकता है, सिर्फ एक ही तरीके से, एक ही तरीके से, यानी एक ही तरीके से हेड आ सकता है। तो हमारे जो अनुकूल प्रायिकता है वो कितनी है, अनुकूल परिणाम जो है वो सिर्फ एक है। तो पी ई बराबर ई की जगह पे यहाँ पे चित, क्योंकि हम चित आने की प्रायिकता निकाल रहे हैं, तो ई के अनुकूल परिणामों की संख्या ऊपर आ जाएगी और नीचे सभी संभव परिणामों की संख्या। तो अनुकूल परिणामों की संख्या एक थी और सभी संभव परिणामों की संख्या कितनी है, दो। तो इसलिए एक बटा दो जो हो गई इसकी प्रायिकता हो गई चित आने की। और अगर मान लीजिए आपको टेल आने की प्रायिकता निकालनी हो यानी पट आने की, तो वो भी कितनी हो जाएगी, वो भी एक बटे दो हो जाएगी, क्योंकि एक बार सिक्का उछालने पे एक ही तरीके से ही पट आ सकता है और टोटल परिणामों की संख्या कितनी होगी आपकी, दो होगी। ठीक है, तो इस तरीके से ये एक बटे दो हेड आने की भी प्रायिकता हो गई और एक बटे दो आपके टेल आने की प्रायिकता हो गई, लेकिन कब? जब आपने सिक्का सिर्फ एक बार उछाला। अगर आप ये एक से ज़्यादा बार सिक्का उछालते हैं तो अलग अलग कंडीशन इसमें हो सकती हैं, वो भी आगे आपके सामने आएंगी। लेकिन अगर आप, आप दूसरा एग्जाम्पल देखें, जैसे यहाँ पर लिखा हुआ है कि एक थैले में एक लाल गेंद, एक नीली गेंद, एक पीली गेंद है। ये भी एक, एक अलग तरीके का उदाहरण आपको देखने को मिलेगा। यानी आपके पास एक थैला है, उसके अंदर एक लाल गेंद है, एक नीली और एक पीली है, तीन अलग अलग कलर की जो है आपके पास गेंदें हैं। सभी गेंदें एक ही साइज की हैं। कृतिका नाम की एक लड़की है, वो बिना थैले के अंदर झाँके इसमें से एक गेंद निकालती है, तो इस बात की क्या प्रायिकता है कि वह गेंद पीली होगी। देखिए अगर हम पीली गेंद होने की प्रायिकता निकालें तो हमारे लिए अनुकूल परिणाम इस थैले के अंदर कितने हैं, कितनी पीली गेंदें इस थैले के अंदर मौजूद हैं, सिर्फ एक, तो इसलिए हमारे अनुकूल परिणामों की संख्या जो है वो एक हो गई। ठीक है, और टोटल गेंदें इसमें कितनी हैं भाई, एक लाल है, एक नीली है और एक पीली है, तो टोटल परिणाम कितने हो गए, तीन, तो इसलिए अपॉन में कितना आ जाएगा, तीन, यानी पीली गेंद आने की जो प्रायिकता है वो एक बटा तीन हो गई। इसी प्रकार सिमिलरली अगर हम लाल गेंद की भी प्रायिकता निकालेंगे तो वो भी एक बटा तीन आएगी, क्योंकि आपकी लाल गेंद भी एक है और टोटल गेंदें कितनी है, तीन। और इसी प्रकार अगर हम नीली गेंद की निकालें तो वो भी प्रायिकता कितनी आ जाएगी, एक बटा तीन। देखिए इसमें नीचे लिखा हुआ भी होगा, अगर हम इसको नीचे देखते हैं सबके आंसर आप देख सकते हैं। पी वाई का मतलब यहाँ पर येलो, पी आर का मतलब रेड और पी बी का मतलब ब्लू, यानी तीनों गेंदों की प्रायिकता इन्होंने एक बटे तीन ही निकाल रखी है और वही बात इन्होंने समझाई है जो मैंने आपको इसमें अभी बताई। ठीक है, अब इसमें कुछ आपको यहाँ ये भी समझाया गया कि किसी प्रयोग की वह घटना जिसका केवल एक ही परिणाम हो वो प्रारंभिक घटना कहलाती है, उसको हम एलिमेंट्री इवेंट बोलते हैं। उदाहरण एक में ई और एफ प्रारंभिक घटनाएं हैं, यानी ई और एफ का मतलब ई वहाँ पे आपके हेड आने की घटना थी और एफ समझ लीजिए आपके टेल आने की घटना थी, वो सब प्रारंभिक घटनाएं थी क्योंकि एक ही परिणाम उनमें संभव था। सिक्का उछालने पे या तो हेड आएगा या टेल, क्योंकि अगर हेड आ गया तो टेल नहीं आएगा और टेल आएगा तो हेड ही आएगा, यानी ऐसी घटनाएं जिनमें सिर्फ एक ही परिणाम संभव हो उनको हम प्रारंभिक घटना कहते हैं। उदाहरण दो में भी यही है, कृतिका के थैले में तीन गेंदें हैं, लेकिन जब वो हाथ डाल के एक बार में सिर्फ एक ही गेंद निकालेगी तो एक ही आएगी उसके हाथ में, यानी कि दो एक साथ आ जाएंगे क्योंकि दो निकाल ही नहीं रही है, एक ही निकाल रही है। तो जहाँ पर सिर्फ एक ही परिणाम संभव हो ऐसी घटनाएं आपकी एलिमेंट्री इवेंट यानी प्रारंभिक घटनाएं कहलाती हैं। और ऐसी घटनाओं में ये भी होता है कि जितनी अलग-अलग आपकी अलग-अलग घटनाओं की आपने प्रायिकता निकाली, जैसे सिक्का उछालने में आपने हेड आने की प्रायिकता अलग निकाली, टेल आने की अलग, और दोनों का आंसर एक बटे दो एक बटे दो आया था। अगर आप उन दोनों घटनाओं की प्रायिकता यानी पीई और पीएफ, पीई आपकी हेड आने की प्रायिकता थी, पीएफ आपकी टेल आने की प्रायिकता थी, तो अगर आप उन दोनों को ऐड कर देंगे यानी पीई और पीएफ को आप ऐड करते हैं तो टोटल उनका वन ही आएगा, क्योंकि एक का आंसर वन अपॉइंट टू था, दूसरे का भी वन अपॉइंट टू था, तो one upon two one upon two मिलकर कितना हो गया वन। इसी प्रकार सिमिलरली अगर आप यहाँ पे येलो गेंद आने की, ब्लू गेंद आने की और रेड गेंद आने, तीनों की प्रायिकताओं को अगर आप ऐड करते हैं, क्योंकि तीनों की कितनी आई थी वन अपॉन थ्री आई थी, तो one upon three plus one upon three plus one upon three आपका कितना हो जाएगा वन ही हो जाएगा। यानी जितनी भी प्रारंभिक घटनाएं वाली प्रायिकता होती हैं उनकी आप प्रायिकताएं जब निकालते हैं अलग अलग और सबको अगर आप ऐड करेंगे तो उनका टोटल हमेशा वन ही आएगा। यानी कुल मिला के हम इस निष्कर्ष पर पहुँचे कि किसी भी प्रयोग की सभी प्रारंभिक घटनाओं की प्रायिकताओं का योग हमेशा कितना होता है, एक होता है, और ये व्यापक रूप में भी सत्य है। अब आपके सामने एक अलग उदाहरण, इसको अगर आप ध्यान से समझें, मान लीजिए कि हम एक पासे को एक बार फेंकते हैं। पासे वाला सवाल आ गया, सिर्फ आपने कितनी बार फेंका, एक बार। तो नंबर एक, चार से बड़ी संख्या प्राप्त होने की प्रायिकता क्या है। फिर दूसरा प्रश्न इसमें पूछा कि चार से छोटी या उसके बराबर संख्या प्राप्त होने की प्रायिकता क्या है। अभी हम पहले पर फोकस करेंगे, चार से बड़ी संख्या। आपके पास पासे में कितने अंक होते हैं, एक दो तीन चार पाँच छः, है ना। और आपने ये मान लिया कि चार से बड़ी जो संख्या है उसके प्राप्त होने की घटना को आपने ई से रिप्रेजेंट कर दिया, और फिर आपने लिख ली प्रतिदर्श समष्टि, यानी जितने भी संभव परिणाम थे टोटल। एक पासे को फेंकते हैं तो कितने परिणाम संभव हैं, ये छः परिणाम संभव हैं, एक दो तीन चार पाँच छः। स्पष्ट है यहाँ पे कि घटना ई, अब घटना ई आपने किसको माना है, चार से बड़ी संख्या आना। चार से बड़ी संख्या इसमें कौन सी हुई, सिर्फ पाँच और छः, यानी घटना ई होने के लिए, यानी चार से बड़ी संख्या आने के लिए जो अनुकूल परिणामों की संख्या है वो सिर्फ कितनी है, दो। तो इसलिए घटना ई होने की जो प्रायिकता पी ई होगी, ई का मतलब यहाँ पे चार से बड़ी संख्या है, वो दो बटा छः हो जाएगी, क्योंकि दो हमारे अनुकूल परिणाम थे। फॉर्मूले के अनुसार हम अनुकूल परिणामों की संख्या ऊपर लिखते हैं और कुल परिणामों की संख्या नीचे, तो इसलिए दो ऊपर आएगा छः नीचे, और दो बटे छः का मतलब हो गया दो से इसको काट देंगे तो दो ही कम दो, दो तीन छः, यानी एक बटा तीन। तो इस तरीके से चार से बड़ी संख्या, एक पासे को एक बार फेंकने पर चार से बड़ी संख्या आने की जो प्रायिकता है वो एक बटा तीन हो गई। अगर हम बात करें चार या फिर चार से छोटी, इस घटना को हमने एफ मान लिया, सभी संभव परिणाम अभी भी छः ही हैं, टोटल परिणाम तो पासे को फेंकने पे छः हैं, लेकिन चार या चार से छोटी संख्याएं कितनी हो गई, तो चार या चार से छोटी संख्या हो गई एक दो तीन और खुद चार, क्योंकि इन्होंने कहा है कि चार या चार से छोटी, तो इसका मतलब हमारे लिए अब अनुकूल परिणाम जो घटना एफ में है वो कितने हो गए, चार, और टोटल तो छः है ही। तो इस बार प्रायिकता जो हो जाएगी पी एफ, वो देखो वही संख्या इन्होंने लिखी है एक दो तीन चार, जो पी एफ हो जाएगी वो चार बटे छः हो जाएगी। चार बटे छः को हम दो से कैंसिल करेंगे तो दो दूनी चार, दो तीन छः, यानी दो बटे तीन आ जाएगी। तो देखो एक आंसर आपका जो आया पी ई का वो कितना आया था, एक बटे तीन, है ना, ये एक बटा तीन आया, और पी एफ का जो कितना आया वो आया आपका दो बटे तीन। अगर आप इन दोनों घटनाओं को भी जोड़ें, अगर आपने समझ लो सही प्रायिकता निकालनी है तो आप प्रायिकताओं को जोड़कर देख लीजिए, आपके उत्तर की जांच हो जाएगी। अगर आपको जोड़कर वापस वन आ गया तो समझ लो आपने प्रायिकताएं सही निकाली। आप तीन और तीन पर वन प्लस टू ऐसी आ जाएगा, तो वन और टू कितने हो जाएंगे आपके थ्री, यानी थ्री बाई थ्री हो गया, और थ्री से थ्री को कैंसिल करा तो कितना आ गया, वन आ गया। तो इस तरीके से आपके उत्तर की जांच भी आ गई, यानी दोनों घटनाओं की अलग अलग आपने जो प्रायिकता निकाली उन प्रायिकताओं का योग वन आ गया। तो इससे हमारा ये क्लियर हो गया कि हमने जो प्रायिकताएं निकाली थी वो आपकी सही थी, है ना। वही चीज़ इन्होंने यहाँ भी करके टिप्पणी के अंदर आपको करके दिखा रखी है। यानी एक बात क्लियर हो गई कि अगर आप जैसे यहाँ पर थोड़ा सा जैसे पी ई जो थी आपके वो चार से बड़ी संख्या आने की प्रायिकता थी और पी एफ आपकी चार या चार से छोटी संख्या आने की प्रायिकता थी। यानी अगर आप चार से बड़ी संख्या आने की प्रायिकता निकाल रहे हैं और टोटल प्रायिकता आपकी वन है, तो अगर आप इस पी ई को उस साइड ले जाएं, यानी कि वन में से आप पी ई को क्या कर दें, माइनस कर दें, तो वो किसके बराबर आ जाएगी, पी एफ के बराबर हो जाएगी। यानी पी एफ का मान वन माइनस पी ई के बराबर है। यानी कि अगर आप पी, चार से बड़ी संख्या आने की प्रायिकता को वन में से घटा देते हैं तो कौन सी प्रायिकता आ गई, चार या उससे छोटी संख्या आने की प्रायिकता। यानी कि आपने किसी घटना के होने की प्रायिकता को अगर वन में से घटा दिया तो उसी घटना के ना होने की प्रायिकता आ गई। यानी यानी कि अगर आपको कभी भी किसी घटना के होने की प्रायिकता दे रखी हो, वैसे किसी घटना के होने की प्रायिकता को हम पी ई से ही प्रदर्शित करते हैं, और कभी कभी उस प्रश्न में आपसे पूछ लिया जाता है कि उसी घटना के ना होने की प्रायिकता निकालो, तो हम पी ई के ऊपर एक बार लगा देते हैं, एक डंडा सा लगा देते हैं, इसको पी ई बार बोलते हैं, इससे रिप्रेजेंट करते हैं। और किसी भी घटना के ना होने की प्रायिकता को पी ई बार से प्रदर्शित करते हैं और उसको निकालने का फॉर्मूला होता है वन माइनस पी ई, यानी उसे हमने वन में से घटा दिया किसको, उस घटना के होने की प्रायिकता को, तो उस घटना के ना होने की प्रायिकता आ गई। और ये ई बार और ई ये दोनों एक दूसरे की पूरक घटनाएं कहलाती हैं। यानी अगर ई होगी तो ई बार नहीं होगी और ई बार होगी तो ई नहीं होगी। ये दोनों ई और ई बार परस्पर क्या हैं, पूरक घटनाएं, यानी कॉम्प्लीमेंट इवेंट्स कहलाएंगी एक दूसरे की। ठीक है, आगे बढ़ने से पहले आइए निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर ज्ञात करने का प्रयत्न करें। आप भी प्रयत्न करना, आपकी और प्रैक्टिस होगी। इसमें पूछा है कि पासे को एक बार फेंकने पर संख्या आठ प्राप्त करने की प्रायिकता क्या है। आपने पासा फेंका और उस पर संख्या आठ आ जाए तो उसकी प्रायिकता क्या होगी। अब आप लोग बताओ क्या होगी। क्या पासे पर आठ अंक होता है? होता ही नहीं है। यानी यहाँ पे अनुकूल परिणामों की संख्या बिल्कुल ज़ीरो है और टोटल परिणाम अभी भी आपके छः हैं, क्योंकि पासे पे छः अंक होती हैं। यानी इसकी प्रायिकता आपकी ज़ीरो ही आ जाएगी। ज़ीरो बटा सिक्स मीन्स ज़ीरो आ गया। ज़ीरो को किसी भी संख्या से भाग करते हैं तो ज़ीरो ही आ जाता है। फिर दूसरा पूछा है कि पासे को एक बार फेंकने पर सात से छोटी संख्या प्राप्त करने की प्रायिकता। अब सात से छोटी संख्या कौन कौन सी होंगी, वन भी होगी, टू भी होगी, थ्री भी होगी, फोर भी होगी, फाइव भी होगी और सिक्स भी। यानी कि आपके अनुकूल परिणाम यही छः हो गए, क्योंकि इन्हीं का पूछा है इन्होंने सात से छोटी संख्या, तो सात से छोटी संख्या ये हो गई। और टोटल पैसे पे परिणाम भी कितने ही होते हैं, यही होते हैं। यानी उस कंडीशन में आपके अनुकूल परिणामों की संख्या भी छः हो गई और कुल परिणामों की संख्या भी छः हो गई, तो छः बटा छः यानी कि एक आ गई। यानी कि सात से छोटी संख्या प्राप्त करने की जो प्रायिकता है वो वन आ गई, सिक्स बटा सिक्स। देखिए इन्होंने वही बात इन्होंने यहाँ समझा रखी, पी एट यानी आठ अंक प्राप्त करने की प्रायिकता क्या आई, ज़ीरो आई। यानी जिसकी प्रायिकता ज़ीरो आ जाए तो वो इम्पॉसिबल इवेंट कहलाती है, असंभव घटना। ठीक है, और प्रश्न दो का उत्तर देखो क्या आई, यानी कि वन आई। अगर किसी घटना की प्रायिकता बिल्कुल सात आ जाए, मतलब बिल्कुल वन आ जाए, तो ऐसी घटना को हम क्या कहेंगे, निश्चित घटना कहेंगे, यानी या निर्धारित, सर्टेन, श्योर। अगर जिसकी प्रायिकता एक आ जाती है तो ऐसी घटना आपकी निश्चित घटना कहलाती है।
अब देखिए कुछ उदाहरण अगर आप समझें। अब हम एक उदाहरण ताशों से संबंधित लें। क्या आपने ताशों की गड्डी देखी है? एक गड्डी में सबसे पहले तो आपको पता होना चाहिए कि बावन पत्ते होते हैं, बावन कार्ड्स होते हैं। प्रत्येक समूह में थर्टीन का समूह जो होते हैं, एक तो स्पैट्स जिसको हम मुकुम बोलते हैं, हार्ट्स यानी जिसको हम पान बोलते हैं, डायमंड्स यानी आपकी ईंट, और क्लब्स यानी कि चिड़ी। हर किसी के थर्टीन थर्टीन कार्ड्स होते हैं। इसमें जो आपके क्लब्स और जो स्पैट्स हैं यानी कि जो आपके चिड़ी और हुकुम है, ये ब्लैक कलर के होते हैं, और जो आपका हार्ट और डायमंड है यानी पान और ईंट, वो आपके रेड कलर के होते हैं। और प्रत्येक समूह के तेरह पत्ते वो कौन-कौन से होते हैं? फॉर एग्जांपल अगर हम स्पैड की बात करें तो स्पैड का ही एक आपका इक्का भी होगा जिस पे ए बना हुआ होता है, बादशाह होगा जिस पर के बना हुआ होता है, बेगम होगी जिस पे क्यू बना हुआ होता है, गुलाम होगा जिस पे जे बना हुआ होता है, जैक बोलते हैं उसे, फिर दहला जिस पे टेन, नहला जिस पे नाइन, अट्ठा जिस पे आठ, फिर ऐसी सत्ता, सिक्स, फाइव, फोर, थ्री, टू तक होते हैं। तो ये आप काउंट करेंगे तो थर्टीन पत्ते हो जाएंगे, ठीक है। और ये जो बादशाह, बेगम और गुलाम जो होते हैं यानी कि जो आपके किंग, क्वीन एंड जैक जो होते हैं, ये फेस कार्ड कहलाते हैं, यानी इन पे किसी ना किसी का चेहरा बना हुआ होता है। तो ये आपको पूरी अच्छी तरीके से मैंने पत्तों की जानकारी दे दी जिसको अभी तक नहीं थी, नहीं तो आप मार्केट से ताश की गड्डी लाके या नेट पर सर्च करके भी देख सकते हैं। अब अच्छी प्रकार से फेंटी गई, उदाहरण नंबर चार अगर हम देखें, अच्छी प्रकार से फेंटी गई बावन पत्तों की एक गड्डी में से एक पत्ता निकाला जाता है। बावन पत्तों की गड्डी आपके हाथ में फेंट रखा है आपने, उसको अच्छे तरीके से मिक्स कर दिया है सारे पत्तों को, उसमें से एक पत्ता निकाला जाता है। तो इसकी प्रायिकता परिकलित कीजिए कि क्या यह पत्ता नंबर एक इक्का होगा और नंबर दो इक्का नहीं होगा। यानी आपके पास बावन पत्ते हैं और बावन पत्ते में से इक्का होने की प्रायिकता निकालनी है पहले प्रश्न पे। तो मान लीजिए जो इक्का आने की प्रायिकता है उसको हमने घटना ई मान लिया। अब सबसे पहले तो आप ये देखें कि उसमें अनुकूल परिणाम कितने हैं। मैंने बताया हर, हर चार जो ग्रुप होते हैं हर ग्रुप का एक ही इक्का होता है, ठीक है। चार ग्रुप तेरह तेरह के पत्तों के होते हैं और तेरह चौक बावन आपके पत्ते टोटल होते हैं। तो यानी कि इस पूरी गड्डी में सिर्फ चार ही इक्के होंगे, है ना। स्पैड का भी होगा यानी हुकुम का भी होगा, डायमंड ईट का भी होगा, हार्ट्स पान का भी होगा और क्लब यानी चिड़ी का भी होगा। चारों का एक एक इक्का होगा। और टोटल पत्ते कितने हैं? बावन। यानी इक्का आने की प्रायिकता, यानी जो अगर आप पी ई प्रायिकता निकालते हैं, अगर ई घटना को आप इक्का आने की प्रायिकता मानते हैं तो पी ई का जो फॉर्मूला हो जाएगा वो अनुकूल परिणाम आपके चार हो जाएंगे, टोटल परिणाम आपके बावन हो जाएंगे। तो आपके बावन क्यों? क्योंकि आप गड्डी में से अगर एक पत्ता खींचते हैं तो उन बावन में से कोई सा भी आ सकता है। और हम निकाल किस बात की रहे हैं, हमारे लिए अनुकूल कौन है? इक्का, क्योंकि हम इक्का निकालना चाह रहे हैं। तो वो सिर्फ कितने हैं हमारे? चार ही हैं, तो इसलिए वो उनकी संख्या ऊपर चार आ गई, नीचे टोटल बावन आ गए, तो फोर अपॉन फिफ्टी टू आ गया। इसको अगर हम फोर से कैंसिल कर दें तो वन बाई थर्टीन आ जाएगा। और अब अगले प्रश्न में पूछा इक्का नहीं होगा, तो अब इसका आंसर आप दो तरीके से निकाल सकते हैं कि या तो देखो इक्का होने की प्रायिकता अभी अभी आपने निकाल ली पी का मान वन बाई थर्टीन, और अब आपको इक्का ना होने की प्रायिकता निकालनी है, यानी कि एक तरीके की पूरक घटना निकालनी है, यानी पी ई बार निकालना है। तो पी ई बार का फॉर्मूला मैंने बताया वन माइनस पी ई, यानी वन में से इक्का होने की प्रायिकता को ही घटा दो आप।
तो जैसे ही आप वन में से माइनस करोगे क्या वन बाई थर्टीन, तो जब आप एलसीएम लोगे इसका वन के अपॉन में वन मान के, तो थर्टीन एलसीएम आ जाएगा, थर्टीन यहाँ ऊपर पहुँच जाएगा और यहाँ वन ही रहेगा, थर्टीन में से आपका वन जाएगा तो ट्वेल्व बच जाएगा। कितना बच जाएगा आपका, ट्वेल्व। तो ट्वेल्व अपॉन थर्टीन ही आ जाएगी। या तो आप वन में से घटा दो इक्का होने की प्रायिकता, या फिर आप दूसरे तरीके से ये देख सकते हो कि आपको निकालनी है इक्का ना होने की प्रायिकता दूसरे क्वेश्चन में, उसको आपने घटना एफ मान लिया। तो टोटल इक्के कितने हैं पूरी गड्डी में, बावन पत्तों की गड्डी में चार। अब आपको निकालना इक्का ना होने की प्रायिकता, तो अब हमारे लिए अनुकूल घटना वो होगी जिसमें इक्के नहीं होंगे, और इक्के नहीं होने वाले पत्ते कितने हैं, बावन में से वो चार पत्ते घटा दो इक्के वाले, तो कितने बचे आपके, अड़तालीस, यानी अड़तालीस अब आपकी अनुकूल घटना हो जाएगी। टोटल घटना अभी भी आपकी टोटल परिणाम कितने रहेंगे, बावन, तो आपके अड़तालीस बटे बावन हो गया। और इसे भी आप तेरह से मतलब कैंसिल करो चार से, तो आपका ट्वेल्व अपॉन थर्टीन इसका आंसर आ जाएगा, जैसा बुक में इन्होंने निकाल रखा है। ठीक है, तो इस तरीके से आपको ये क्वेश्चन भी समझ में आ गया होगा, आशा करता हूँ। अगर आप उदाहरण पाँच को समझें, दो खिलाड़ी संगीता और रेशमा टेनिस का एक मैच खेलती हैं। यह ज्ञात कीजिए कि संगीता द्वारा मैच जीतने की, यह ज्ञात है पहले से कि संगीता के द्वारा मैच जीतने की प्रायिकता ज़ीरो पॉइंट बासठ है, तो रेशमा के जीतने की प्रायिकता क्या होगी। भाई टेनिस में दो खिलाड़ी हैं, अगर एक जीतेगा तो दूसरा हारेगा, यानी अगर संगीता के जीतने की प्रायिकता इतनी है तो जो बची हुई प्रायिकता होगी वो रेशमा के जीतने की होगी। यानी संगीता के जीतने की प्रायिकता को हमने पी एस से कर दिया, एस फॉर संगीता, और रेशमा के जीतने की प्रायिकता को पी आर मान लिया, यानी ये रेशमा के जीतने की प्रायिकता एक तरीके से संगीता के हारने की प्रायिकता है, है ना, पूरक घटनाएं हो गई दोनों एक दूसरे की। तो हम पी आर निकालने के लिए, यानी रेशमा के जीतने की प्रायिकता निकालने के लिए वन में से पी एस घटा देंगे, क्योंकि आर और एस पूरक घटना है, यानी वन में से पी एस घटा देंगे का मतलब वन में से संगीता के जीतने की प्रायिकता घटा देंगे, यानी कि वन में से आप जीरो पॉइंट बासठ घटाओगे तो जीरो पॉइंट अड़तीस जो है इसका आंसर आ जाएगा। अब एक उदाहरण और समझेंगे हम। सबिता और हमीदा दो मित्र हैं, इसकी क्या प्रायिकता है कि दोनों, नंबर एक, दोनों के जो जन्म है वो जन्मदिन वो भिन्न भिन्न हो, और नंबर दो, दोनों का जन्मदिन एक ही हो, लीप के वर्ष को छोड़ते हुए। लीप ईयर वो होता है जो हर चार साल में आता है, जिसमें तीन सौ पैंसठ की जगह तीन सौ छियासठ दिन आते हैं, तो उसको आपको नहीं मानना है, उस वर्ष को नहीं मानना है। तो उसको ना लेते हुए अब आपको उन दोनों की प्रायिकता निकालनी है। एक बार तो तब निकालना है फर्स्ट पार्ट में जब दोनों के जन्मदिन अलग अलग डेट में हो, और एक बार तब निकालना है जब दोनों दोनों के जन्मदिन एक ही डेट में हो। तो अगर हम इसके सॉल्यूशन को देखें तो दोनों मित्रों में से एक लड़की, मान लीजिए सबिता जो पहली वाली है, उसका जन्मदिन वर्ष का कोई भी दिन हो सकता है। टोटल दिन कितने होते हैं वर्ष में, तीन सौ पैंसठ, ठीक है। और अगर दोनों के दिन अगर भिन्न भिन्न है तो यानी जो दिन सविता का होगा वो फिर हमीदा का नहीं होगा, लेकिन हो तो उसका भी कोई सा भी सकता है। इसी प्रकार हम लड़की जो दूसरी हमीदा, उसका जन्मदिन वर्ष के तीन सौ पैंसठ दिनों में से कोई सा भी हो सकता है। अब मान लीजिए नंबर एक, यदि हमीदा के जन्मदिन सबिता के जन्मदिन से भिन्न है तो उसके जन्मदिन की जो अनुकूल परिणामों की संख्या होगी, मान लीजिए कि आपने एक दिन जो है सबिता का मान लिया, तो हमीदा के लिए कितने दिन बचे, तीन सौ चौंसठ। तो हमीदा के जन्मदिन की, क्योंकि हमीदा का जन्मदिन सबिता से भिन्न है, तो उसके जो जन्मदिन की प्रायिकता है वो तीन सौ चौंसठ बटे तीन सौ पैंसठ हो गई। ये हमीदा की आ गई। और अगर आपको अब समीदा की निकालनी है तो इसी प्रायिकता को वन में से माइनस कर दो, तीन सौ वन में से तीन सौ चौंसठ बटे तीन सौ पैंसठ कर दो, तो उसकी क्या हो जाएगी, वन बटे तीन सौ पैंसठ। यानी वन बटे तीन सौ पैंसठ तो हो गई थी सविता की, क्योंकि आपने उसके लिए एक दिन मान लिया था, कोई एक ही दिन होगा ना अनुकूल, यानी उसका जन्मदिन पूरे तीन सौ पैंसठ दिनों में एक ही दिन होगा, तो वो एक रख दी ऊपर और टोटल दिन तीन सौ पैंसठ, यानी टोटल परिणाम। फिर सबिता का निकालने के लिए, वो हमीदा का निकालने के लिए हमने क्या करा, उसी को यानी जो बचे हुए जितने दिन थे तीन सौ चौंसठ, उन वो अनुकूल परिणाम उसके लिए थे हमीदा के लिए, यानी उसके लिए उन तीन सौ चौंसठ में से कोई सा भी हो सकता था, और टोटल दिन कितने थे तीन सौ पैंसठ, इसलिए हमीदा की प्रायिकता तीन सौ चौंसठ बटे तीन सौ पैंसठ हुई। ठीक है, लेकिन अगर दोनों का जन्मदिन एक ही दिन हो तो क्या होगा, तो भाई को एक ही दिन होगा तो वही एक दिन सबिता के लिए हो जाएगा, यानी अगर सबिता की प्रायिकता एक बटे तीन सौ पैंसठ आई थी तो हमीदा का भी वही तो एक दिन है, तो उसकी भी क्या हो जाएगी, एक बटा तीन सौ पैंसठ ही हो जाएगी। यानी उस कंडीशन में दोनों की जो प्रायिकता है वो अलग-अलग नहीं होगी, सेम ही होगी। ठीक है, इसी तरीके से आगे यहाँ पे आपको और भी एग्जाम्पल दिए गए हैं, अगर आप उनको समझने की कोशिश करें तो देखिए जो उदाहरण नंबर सात है, अगर उसको हम देखें, किसी स्कूल में कक्षा दस में चालीस विद्यार्थी हैं, जिसमें से पच्चीस लड़कियां हैं, यानी टोटल फोर्टी स्टूडेंट्स हैं, और उनमें से ट्वेंटी फाइव जो हैं आपकी गर्ल्स हैं और फिफ्टीन आपके बॉयज़ हैं। कक्षा अध्यापिका जो क्लास टीचर है उसको एक विद्यार्थी कक्षा प्रतिनिधि के रूप में यानी क्लास मॉनिटर के रूप में चुनना है, यानी फोर्टी स्टूडेंट्स में से उसे एक मॉनिटर चुनना है क्लास टीचर को। वह प्रत्येक विद्यार्थी का नाम एक अलग कार्ड पर लिखती है, और जबकि कार्ड एक जैसे हैं, सारे कार्ड एक जैसे हैं, फिर वह इन कार्डों को एक थैले में डालकर अच्छी तरह से हिला देती है, यानी बोटिंग हो रही है एक तरीके से, है ना। उसके बाद या लॉटरी टाइप जिसको बोलते हैं, उसके बाद वह थैले में से एक कार्ड निकालती है। तो इस बात की क्या प्रायिकता है कि कार्ड पर लिखा हुआ नाम एक लड़की का है और एक लड़के का है। तो बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन है। अगर लड़की का है तो लड़की हमारे लिए अनुकूल घटनाएं हमारी कौन सी होंगी, पच्चीस, क्योंकि लड़कियां टोटल क्लास में कितनी है पच्चीस, और टोटल विद्यार्थी कितनी है चालीस। तो लड़की का नाम निकल कर आए इस बात की प्रायिकता हो जाएगी पच्चीस बटे चालीस, पाँच से काट दो इसे, पाँच पंजे पच्चीस, पाँच अट्ठे चालीस, यानी फाइव अपॉन एट हो जाएगी। लेकिन अब सेकंड पार्ट में जैसे पूछा लड़के की प्रायिकता, तो लड़के कितने हैं इसमें पंद्रह, टोटल बच्चे कितने हैं चालीस, इसे भी पाँच से कैंसिल कर दो, पाँच तिया पंद्रह, पाँच अट्ठे चालीस, तो उस कंडीशन में प्रायिकता हो जाएगी तीन बटे आठ। या फिर आप वन में से ये वाली घटा देते पाँच बटे आठ, तब भी तीन बटे आठ आपका आंसर आ जाता। देखिए इस तरीके से दोनों के आंसर आपके आए हुए हैं, और अगर आप आंसर चेक करना चाहते हैं तो आप दोनों को जो है जोड़ कर भी देख सकते हैं, तो इस तरीके से आपका आंसर आ जाएगा। अगर आप अगला एग्जाम्पल देखें तो वो भी कुछ इसी तरीके का है। एक बक्से में तीन नीले, दो सफ़ेद और चार कंचे हैं, मार्बल्स हैं।
तो इस, यदि इस बक्से में से एक ही कंचा यदृच्छया निकाला जाता है, यदृच्छया का मतलब एक एट रैंडमली, ऐसी अचानक से निकाल लिया बिना देखे, रैंडमली बोलते हैं इसको इंग्लिश में, तो क्या प्रायिकता होगी कि वो कंचा सफ़ेद है। तो सफ़ेद हमारे अनुकूल परिणाम कितने हैं, दो, टोटल परिणाम कितने हैं इसके लिए तीन, दो और चार को ऐड कर लो, तीन और दो पाँच और चार नौ, तो दो बटे नौ हो गई। नीले की अगर आपको निकालनी तो नीले कितने हैं, तीन, तो तीन बटे नौ हो गई, ये कैंसिल भी हो जाएगा, तीन कम तीन, तीन तीन नौ, तो एक बटे तीन आ जाएगा। और सफ़ेद कितने हैं, अगर आपको लाल निकालना है, सॉरी हाँ, तो लाल हैं आपके चार, तो चार बटे नौ, ये कैंसिल नहीं होगा, तो ये आंसर आपका ये आ गया। तो आप देख सकते हो इन्होंने ऐसे ही निकाल रखा होगा। टोटल परिणाम पहले इन्होंने नोट कर लिए सबको ऐड करके, है ना। डब्लू को इन्होंने सफ़ेद आने की प्रायिकता, सफ़ेद कंचा आने की प्रायिकता और नीला कंचा आने की प्रायिकता को बी से रिप्रेजेंट कर दिया है क्योंकि वो ब्लू हो गया, और लाल कंचा आने को रेड से यानी आर से। तो और फिर सबकी प्रायिकता इन्होंने निकाली है। वाइट आने की दो बटे नौ आ गई जैसा मैंने बताया था, ब्लू आने की तीन बटे नौ यानी एक बटे तीन, और रेड आने की चार बटे नौ, और सबको ऐड करके भी आप देखोगे तो आपका एक आंसर आ जाएगा, यानी आपकी प्रायिकताओं का योग, यानी सारी प्रारंभिक घटनाएं हैं, आपकी प्रायिकताओं का योग एक आ जाएगा। आशा करता हूँ कि सबको यहाँ तक समझ में आ गया होगा। ये मैंने आठ उदाहरण आपको समझा दिए हैं, प्रायिकता का basic concept जो है अच्छे से सबको क्लियर हो गया होगा। और आगे के उदाहरण जो हम और जो एक्सरसाइजेज हैं वो आगे की वीडियोस में समझेंगे, ठीक है। तब तक के लिए आज विराम, आज के लिए विश्राम करते हैं, विश्राम देते हैं आज की वीडियो को। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको लाइक शेयर करना ना भूलें, कमेंट करना ना भूलें। आपका जो भी कोई डाउट्स है तो वो आप मुझसे पूछ सकते हैं। और भी अगर आप पर्सनली मुझसे डाउट पूछना चाहते हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरे TELEGRAM CHANNEL का LINK है, आप वहां से उसमें मुझे फॉलो कर सकते हैं, ठीक है। और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और नोटिफिकेशन की बेल को बजाना ना भूलें ताकि कोई भी न्यू वीडियो आए तो आपको तुरंत पता चल जाए। आज के लिए धन्यवाद।